19 तथा 25 में दिये गए प्रावधान के तहर इस स्कूल में कम से कम 10 टीचर रहनी चाहिए लेकिन इस स्कूल में सिर्फ 5 ही टीचर हैं और इसी के चलते यहां के बच्चों को पढ़ाई में बहुत सारे समस्याओं का समना करना पड़ता है वो ठीक से पढ़ी नहीं पा रहे हैं वो आगे बढ़ी नहीं पा रहे हैं और बच्चे धीरे धीरे पिछरते जा रहे हैं कम्पूर्टर इस्तमाल ना होकर बेकार पढ़े हैं District Inspector of School की दिल्चस्पी के कमी के कारण इस स्कूल में टीचर का एपन में नहीं हो पार ऐसा स्कूल है जो डिस्टिक हेड़ क्वाटर से दसी किलोमेटर के दूरी पर है लेकिन वहां के स्कूल में टीचर नहीं है और स्कूल का जो हिस्ट्री है वो बताता है कि इस स्कूल चे बहुत अच्छे अच्छे बच्चे निकल कर आगे बढ़े हैं पढ़ाई में बहुत आगे तरक्की की है बच्चोंने लेकिन आज के तारिग में इस स्कूल नेगलेक्टेट स्कूल के रिसाप से गिंती हो रही है बच्चों के अधिकारों के उपर काम कर रहे एक समाजिक कार्य करता के न्याते मैं समाज को ये दिखाना चाहता हूँ कि आज भी बच्चे किस तरह से अपने अधिकारों से दूर है इस वीडियो देख रहे सभी दर्शोकों से मेरा ये अपील है कि आप डिस्टिक इनिस्पेक्टर आफ स्कूल स्रीमान ललित मुहन खमारी जी को उनके अफिस के फोन नंबर 06678-223296 पे फोन करकर दवाब डाले ताकि इस पूल में जल से जल टीचर का एपोइन्मेंट हो सके मैं अविश्यक कुमारदास गाउं सारावंग जिला नुआ पड़ा उडिसा से इंडिया अनहर के लिए